ए फ्रैंक भैया, आज तो आज तो बोटिंग करने में बहुत मज़ा आया। और चौप, तुझे मज़ा आया या नहीं? अरे शिनचैन, पूछ मत भाई, मुझे तो आज बोटिंग करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आया। वेल तो दोस्तों, आज मैं शिनचैन और चौप बीच की साइड बोटिंग करने गए थे और यार वहाँ पर हम तीनों को काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। हम सुबह के ग्यारह बजे से वहाँ पर ही थे और यार अभी पूरे दो बजने को आए हैं, हम पूरे तीन घंटे तक वहीं खेल रहे थे और फाइनली अब जाके हम घर पहुँचे हैं। यार मुझे तो अब काफ़ी ज़्यादा नींद आ रही है, क्योंकि यार आज मैं बहुत थका हुआ हूँ। शिनचैन चौप, तुम्हें भी नींद आ रही है या नहीं? अरे फ्रैंक भैया, हमें बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, हम भी सोएँगे। हाँ तो चलो, सबसे पहले तो मैं अपने कपड़े चेंज कर लेता हूँ और फिर जाके सोऊँगा। वैसे भी यार आज संडे है तो हम तीनों की पूरी छुट्टी है, इसलिए आज हम दिन भर रेस्ट करेंगे। क्यों शिनचैन चौप? अरे बिल्कुल फ्रैंक भैया बिल्कुल, आज तो मेरी भी छुट्टी है। ओ भाई साहब, यार गाइस वो क्या है? वो ये तो फ्रैंक भैया, ये ये तो ये तो कोई अंडा लग रहा है। हाँ यार शिनचैन, ये तो सच में कोई अंडा है, लेकिन इतना बड़ा अंडा, यार ऐसा अंडा तो मैं पहली बार देख रहा हूँ। अरे हाँ फ्रैंक भैया, लेकिन मुझे तो कोई समझ में नहीं आ रहा है, इतना बड़ा अंडा हमारे घर कैसे आया? हाँ यार वही तो मैं कह रहा हूँ, इतना बड़ा अंडा हमारे घर पर कैसे आ गया यार? वैसे तुम दोनों को अंडा ही लग रहा है या कुछ और है ये? अरे फ्रैंक भैया पक्का ये कोई अंडा है, आप इसे फोड़ के देख लीजिए। हाँ यार ये तो तुम एकदम सही कह रहे हो, चलो मैं इसे एक बार फोड़ के देखता हूँ, क्योंकि फोड़ने के बाद ही पता चलेगा आखिर इसके अंदर है क्या। लेकिन यार ऐसा तो नहीं है कि मैं इसको फोड़ूँगा और इसके अंदर से कोई डायनासोर का बच्चा निकल जाए। अरे हाँ फ्रैंक भैया ये भी हो सकता है, लेकिन नहीं यार मुझे नहीं लगता इसके अंदर कोई डायनासोर का बच्चा होगा, क्योंकि यार ये अंडा बड़ा तो है लेकिन इतना भी बड़ा नहीं है कि इसके अंदर डायनासोर का बच्चा हो सकता है। इसके अंदर क्या हो सकता है वो तो इसे फोड़ने के बाद ही पता चलेगा। तो चलो दोस्तों मैं अपनी गन से इसे फोड़ने का ट्राई करता हूँ। अब यार डिशूम, ये तो फूटने का नाम ही ले रहा है यार, डिशूम डिशूम। ओ जी तो फ्रैंक भैया ये अंडा तो बहुत पावरफुल है। हाँ यार चाहो वही तो मैं कह रहा हूँ, ये तो फूटने का नाम ही ले रहा है। अरे फ्रैंक भैया आप कोई दूसरी गन से ट्राई करो, क्योंकि ये शॉर्ट गन से नहीं फूटेगा। हाँ यार चौप ये बात तो तेरी एकदम सही है भाई, वैसे ही मेरे पास बहुत सारी गन है तो मैं अपनी दूसरी गन से ट्राई करके देखता हूँ। हाँ तो अब मैं कौन सी गन लूँ? हाँ ये वाली गन बेस्ट है। वेल तो दोस्तों इस गन से तो ये पक्का फूट जाएगा। ओ भाई साहब ये क्या यार, ये तो फूटने का नाम ही ले रहा है। ये फ्रैंक भैया कहीं ये अंडा लोहे का तो नहीं है? अबे नहीं यार चौप, ये अंडा लोहे का तो मुझे नहीं लग रहा, लेकिन ये फूट क्यों रहा है यार, जबकि इस गन से तो कोई भी चीज फूट जाती है, लेकिन ये अंडा इतना स्ट्रॉन्ग कैसे हो गया यार? ऐसा करता हूँ मैं अपनी दूसरी गन से ट्राई करता हूँ, उससे तो ये जरूर फूटेगा। लेकिन यार दूसरी गन कौन सी लूँ? हाँ ये वाली बेस्ट है, चलो मैं इससे ट्राई करके देखता हूँ। वन टू थ्री, या डिशुम डिशुम डिशुम, या डिशुम डिशुम। वो ये जो फ्रैंक भैया ये अंडा है या क्या है? ये जो फूटने का नाम ही ले रहा है। हाँ यार शिनचैन वही तो मैं कह रहा हूँ यार, ये तो फूट ही रहा, फिर ये कैसे फूटेगा? आइडिया, मैं अपनी ए डब्ल्यू एम से फोड़ता हूँ इसे। या डिशुम या डिशुम। ओ भाई साहब यार ये अंडा तो सच में फूटने का नाम ही ले रहा है। मैं इसे फोड़ फोड़ के परेशान हो गया हूँ, लेकिन ये तो फूट ही नहीं रहा, जबकि ये गन तो बाकी गन से बहुत ज्यादा पावरफुल है, लेकिन ये तो इससे भी नहीं फूट रहा यार, फिर ये कैसे फूटेगा? आइडिया, अब तो मेरे पास एक ही ऑप्शन है और वो है ग्रेनेड। ग्रेनेड से तो ये जरूर फूट जाएगा, लेकिन इसके लिए तुम दोनों को दूर जाके खड़ा होना पड़ेगा। अरे बिल्कुल फ्रैंक भैया आप फोड़िए इसे, हम दूर जाके खड़े हो गए हैं। हाँ तो भाई शिनचैन और चॉप तो भी दूर जाके खड़े हो गए हैं। अब मैं इसके ऊपर ग्रेनेड फेंकता हूँ। हाँ तो वन टू थ्री। हाँ तो फाइनली दोस्तों मैंने ग्रेनेड फेंक दिया है। अब ये देखो, ओ भाई साहब ये तो फूट भी गया, लेकिन ये क्या, ये अंडा तो फूटा ही नहीं, जबकि मेरा ग्रेनेड फूट गया और यहाँ पर जो छतरी थी वो उड़ गई, लेकिन इस अंडे को कुछ नहीं हुआ। यार ये कैसे पॉसिबल है? चलो मैं एक बार और ट्राई करके देखता हूँ। वन टू थ्री गो।
ओ भाई साहब, ग्रेनेड तो फूट गया, लेकिन फिर से ये अंडा नहीं फूटा। यार ये अंडा है या क्या है? ये तो फूटने का नाम ही ले रहा है। अरे भैया लगता है ये नहीं फूटेगा हमारे हाथों से। नहीं नहीं चौप, अब तो मेरे पास लास्ट ऑप्शन बचा है और वो है मेरी आरपीजी। अगर ये आरपीजी से नहीं फूटा ना तो ये किसी चीज से नहीं फूटेगा। या ओ माय गॉड गाइस, अंडा तो फूट गया, लेकिन ये क्या, ये बाबा यहाँ पर कैसे आ गए? अरे यहाँ पे भैया, ये बाबा यहाँ पर कैसे आ गए? ओम पोम पट स्वाहा, बहुत बहुत धन्यवाद हो बेटा तेरा, जो तुमने मुझे इस कैद पिंजरे से आजाद कर दिया। जो तू मांगेगा वो मैं तुझे दे दूंगा, बोल तुझे क्या चाहिए? क्या बात करो बाबा जी, मैंने और आपको कैसे आजाद कर दिया? अरे तुझे पता नहीं है, एक राक्षस ने मुझे बहुत भयानक श्राप दिया था, जिससे मैं इस अंडे में कैद हो गया था, और तूने मुझे आज आजाद कर दिया, इसलिए मैं प्रसन्न हुआ। अब तुझे जो चाहिए वो मांग ले, मैं तेरी सारी विशेष पूरी कर लूंगा। क्या आप बात करो बाबा जी, इसका मतलब मैं जो भी चीज मांगूंगा वो पूरी हो जाएगी। लेकिन यार मुझे तो आपकी बात बिल्कुल फेक लग रही है, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि जो चीज हम मांगेंगे वो रियल लाइफ में आ जाएगी। अरे बिल्कुल हो सकता है बेटा, क्योंकि मैं एक पौराणिक बाबा हूँ और मेरे अंदर कई सारी जादुई शक्तियां हैं। अब तुझे जो चाहिए वो मांग ले। अरे बाबा जी, बाबा जी मुझे चाहिए, क्या मैं मांग सकता हूँ? अरे बिल्कुल बेटा, तुझे जो चाहिए वो मांग। अरे बाबा जी मुझे बहुत सारी रिमोट कंट्रोल कार चाहिए, अगर आपकी जादुई शक्तियाँ सही है तो आप उन सारी कारों को यहाँ ला के बताइए, तब मैं मानूंगा आपको। अरे बिल्कुल बेटा, अभी मैं तेरी सारी विश पूरी करता हूँ। ओम बोम पट स्वाहा, यहाँ इस छोटे से टिंगू के लिए आ जाए बहुत सारी राशि कार्स। हाँ तो बेटा अब तू तेरे पीछे देख, तूने जो चीज मांगी थी वो आ चुकी है। ओ चीज शिनचैन, यार सच में यहाँ पर बहुत सारी कार आ गई। ओ चीज तो यार चौप, यहाँ पर तो सच में बहुत सारी आरसी कार आ गई। और यार बाबा का जादू तो सच में कमाल का है यार। फ्रैंक भैया ऐसे तो हम बहुत ज़्यादा माला माल हो जाएंगे, क्योंकि यार देखो सही, जो चीज़ मैंने मांगी थी बाबा से वो यहाँ पर प्रकट हो गई है। और यार ये सारी कार्स काफ़ी ज़्यादा महंगी और अच्छी है। हाँ यार शिनचैन, अरे बिल्कुल यार शिनचैन बिल्कुल। अरे फ्रैंक भैया मैं तो कह रहा हूँ अब आप ही कुछ मांगिए, जो चीज़ हमारे बहुत ज़्यादा काम आ जाए। वाह यार बाबा जी, आपका जादू तो सच में कमाल का है। मतलब मैं तो आप पर विश्वास ही नहीं कर रहा था, लेकिन आपका जादू सच में बहुत खतरनाक वर्क कर रहा है। हाँ तो बाबा जी अब मैं भी आपसे कुछ मांगता हूँ, अब मैं आपसे दो विश मांगूंगा, क्या आप पूरा कर लोगे? अरे बिल्कुल बेटा, मैं पूरा कर लूंगा। हाँ तो बाबा जी मेरी पहली विश ये है कि जो जो बच्चे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उसके माता पिता की उम्र ज्यादा हो जाए। तथास्तु बेटा तथास्तु, जो जो बच्चे तेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उनके मम्मी पापा की उम्र बहुत ज्यादा हो जाएगी। अब तू दूसरी विश मांग। हाँ तो गाइस मैंने पहली विश तो मांग ली है, अब आप भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। अब मैं दूसरी विश मांग के देखता हूँ। हाँ तो बाबा जी मेरी दूसरी विश ये है कि मैं जिस भी चीज को छू कर देखूं वो गोल्ड और डायमंड बन जाए। तथास्तु बेटा। ओ भाई साहब ये क्या, वो बाबा जी तो यहाँ से गायब हो गए। यार सिंजय जॉब, उन्होंने मुझे वो जादू दिया या नहीं? अरे बिल्कुल भैया, उन्होंने वो दे दिया होगा आपको, आप जरूर ट्राई करके देखिए, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है वो बाबा जी एकदम रियल थे और उन्होंने हमें सच में जादू दिया है। हाँ यार सिंचन मुझे भी यही लग रहा है। तो चलो दोस्तों मैं जल्दी से बाहर जाकर मेरी कार को छू के देखता हूँ, अगर ये जादू रियल हुआ तो यार मैं तो माला माल हो जाऊंगा। हाँ तो ये पड़ी मेरी कार, अब मैं इसे छू के देखता हूँ ये डायमंड या गोल्ड में बनती है या नहीं। हाँ तो यार मैं इसे सबसे पहले कहाँ से छू के देखूँ, यार मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। अरे फैमिली कहीं भी इसे लात मार के देख लीजिए, ये गोल्ड या फिर डायमंड की बन जाएगी। हाँ तो चलो मैंने इसको लात मार दी है। और ये देखो गाइस लिटरली ये पूरी गोल्ड की बन चुकी है। और यार हमारी कार कितनी ज्यादा ओपी लग रही है। पहले ये कार दो लाख की थी, लेकिन अब गोल्ड में बन गई है, जिसकी वजह से इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। यानी कि अब ये कार पूरी पचास लाख की हो चुकी है। क्या बात करूँ भैया सच में? अरे हाँ यार सिंचन, सच में। हाँ तो चलो, अब हम जल्दी से सिमियन के शोरूम में चलते हैं, क्योंकि यार वहाँ पर बहुत सारी कारें होगी और हम उन सभी कारों को गोल्ड में कन्वर्ट कर देंगे, फिर दो कार उसे दे देंगे और वो सारी कारें हम रख लेंगे। अरे बिल्कुल फैमिली बिल्कुल, चलिए। हाँ तो फाइनली दोस्तों, अभी हम यहाँ से रवाना हो चुके हैं और यार मुझे तो लगता है कि आज हम बहुत ज़्यादा पैसे वाले बनने वाला है, क्योंकि यार बाबा ने मेरे को काफ़ी तगड़ी शक्तियाँ दे दी है। अरे बिल्कुल फैमिली बिल्कुल, जल्दी चलो जल्दी चलो, ऐसा ना हो कि सिमियन की सारी गाड़ियाँ खत्म हो जाए। अब नहीं होगी यार, क्योंकि उसके पास बहुत सारी कारें हैं और अगर उसकी कारें खत्म भी हो गई होगी ना तो हम दूसरे शोरूम में चले जाएँगे। अरे बिल्कुल मैं बिल्कुल, क्योंकि यार ये सौदा तो कोई भी मान लेगा, हम उसको दो कार गोल्ड की दे देंगे और उनकी सारी कारें हम रख लेंगे। हाँ यार चौक तो सोच तो सही, उसके पास जो कारें हैं वो एक कार ही दो लाख की है और जैसे ही हम उनको गोल्ड में कर लेंगे तो एक कार पूरी पचास लाख की हो जाएगी, यानी वो सारी कारें पचास पचास लाख की हो जाएगी। यार ऐसे तो हम भी मालामाल हो जाएँगे और वो शोरूम का मालिक भी मालामाल हो जाएगा। अरे बिल्कुल भाई मैं बिल्कुल, यार आज तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। हाँ तो फाइनली गाइस अभी हम सिमियन के शोरूम में पहुँच गए हैं और ये देखो यार यहाँ पर कितनी ज़्यादा कारें पड़ी है। अरे फैम यार रोक दो रोक दो यहाँ पे। हाँ यार सिंचन रोक दिया मैंने। अब चलो हम जल्दी से चलते हैं सिमियन के पास। अरे सिमियन मेरे भाई आज तो तेरे पास बहुत तगड़ी तगड़ी कार है। अरे यार फ्रैंकलिन कार तो मेरे पास बहुत है, लेकिन तुम्हारे पास पैसा नहीं है, तो पैसे लेकर आओ और कार ले जाओ। अबे पगलेट ये तो कैसी बात कर रहा है, मेरे पास पैसे तो नहीं है, लेकिन एक ऐसी खतरनाक जादुई शक्ति है जिसे देखकर तू पागल हो जाएगा। क्या बात कर रहा है फ्रैंकलिन, ऐसी और कैसी शक्ति है? अब यार मैं जिस भी कार को छूँगा ना वो गोल्ड में बन जाएगी। क्या बात कर रहा है, ऐसी और कैसी शक्ति है? अबे क्यों पागल बना रहा है मुझे? अबे नहीं, मैं कोई तुझे पागल नहीं बना रहा हूँ, मैं सच ही कह रहा हूँ, जिस भी कार को मैं छूँगा या फिर उसे लात मारूँगा वो कार पूरी गोल्ड की बन जाएगी। और मैं तेरे से ये सौदा करने आया हूँ कि मैं तेरी सारी कारों को गोल्ड में कन्वर्ट कर दूँगा और दो कार मैं तुझे दे दूँगा और बाकी जो कारें हैं ना वो मैं रख लूँगा। क्या ये सौदा तुझे मंजूर है? अबे मंजूर तो है, लेकिन मुझे तेरी बातें फेंक लग रही है। एक बार तो मेरी कार को गोल्ड में करके दिखा फिर मैं मानूं। अच्छा ऐसी बात है क्या? फिर तो रुक जा, अभी मैं तेरी इस बुगाटी कार को पूरी गोल्ड में कन्वर्ट कर देता हूँ। हाँ तो ये मैंने बुगाटी कार को यहाँ पर रख दिया है। अब सिमोन के बच्चे तू देखता जा मैं तेरी इस कार को कैसे गोल्ड में कन्वर्ट कर देता हूँ। हाँ तो वन टू थ्री या और फाइनली दोस्तों आप देख रहे हो ये कार सच में गोल्ड की बन चुकी है। और वाह फ्रैंकलिन वाह, मैं तो तुझे मान गया, तू तो सच में बहुत तगड़ा जादूगर निकला। अब और नहीं तो क्या सिमोन, मैं क्या तेरे से झूठ बोल रहा था? और नहीं फ्रैंकलिन नहीं, मुझे तेरे ऊपर कब से भरोसा हो रहा था, लेकिन ये सिंचा चाव मान नहीं रहे थे। अब सिमोन हमने और ऐसा क्या बोला? अबे वो सब ठीक है, लेकिन सिमोन अब तो तुझे मेरा सौदा मंजूर है ना? और बिल्कुल फ्रैंकलिन बिल्कुल, तू इन सभी कारों को गोल्ड में कन्वर्ट कर दे और दो गोल्ड की कार मुझे दे दे। क्या बात कर रहा है? फिर तो ठीक है ठीक है, मैं अभी तेरी सारी कारों को गोल्ड में कन्वर्ट कर देता हूँ। हाँ तो सबसे पहले मैं इस वाली कार को गोल्ड में कन्वर्ट करूँगा। और फाइनली दोस्तों आप देख रहे हो मैंने सारी कारों को गोल्ड में नहीं पूरे डायमंड में कन्वर्ट कर दिया है। और यार ये सारी कार डायमंड में कन्वर्ट हो गई। यार देखो सही, अब तो ये कार गोल्ड वाली कारों से भी काफी ज्यादा महँगी हो गई है। अब इनमें से एक कार की कीमत ही पूरी एक करोड़ हो चुकी है। तो यार सोचो मुझे कितना प्रॉफिट हो गया और अपने सिमियन को भी कितना खतरनाक प्रॉफिट हो गया है। अरे वाह फ्रैंकलिन वाह, तू तो बहुत बड़ा जीनियस निकला, तूने तो सभी कारों को डायमंड में कन्वर्ट कर दिया। अब तो मेरे मज़े पड़ गए और तेरे भी मज़े पड़ गए। अरे हाँ भाई सिमियन, अब तो हम दोनों के मज़े पड़ गए। और हाँ अब तू और तगड़ी तगड़ी कारें लेना, मैं उनको भी डायमंड या फिर गोल्ड में कन्वर्ट कर दूँगा, फिर तेरे और भी मज़े बढ़ जाएँगे। ठीक है मैं जा रहा हूँ और थोड़ी देर बाद मैं तेरे फ़ोन पर लोकेशन भेजूँगा, जिस पर तू दो कारों को छोड़कर सारी कारें डिलीवर कर देना। अरे बिल्कुल फ्रैंकलिन बिल्कुल, अब तू आराम से जा। हाँ तो फाइनली दोस्तों ये रही अपनी बुगाटी कार। अब चलो सिंचन चौक, हम चलते हैं एक तगड़ा सा बंगला लेने। क्या बात कर रहे बंगला? अरे हाँ यार बंगला, क्योंकि यार अब तो हम बहुत ज़्यादा पैसे वाले बन गए हैं, तो यार हम बंगला नहीं लेंगे तो क्या लेंगे? अरे हाँ भैया, वैसे ही हमारा घर इतना भी अच्छा नहीं है और आज तो हम बंगला लेंगे, लेकिन हाँ भैया आप बंगला अच्छा वाला ही लेना, क्योंकि यार अब हम छोटे मोटे बंगले में नहीं रहेंगे। अरे बिल्कुल सिंचन, आज तो हम ऐसा बंगला लेंगे ना जो कि बीच की साइड हो और काफ़ी ज़्यादा महँगा और लग्जरियस हो। अरे वाह भैया, फिर तो हमारे मज़े पड़ जाएँगे, मैं नहाऊँगा भी बीच की साइड ही और मज़े भी बीच की साइड ही करूँगा। अरे बिल्कुल साहब बिल्कुल, हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। हाँ तो फाइनली गाइस आखिरकार हमने बीच की साइड एक तगड़ा वाला लग्जरियस हाउस खरीद लिया है। और ये देखो, ये है अपना बंगला। यार सच में ये कितना ज़्यादा ओपी है भाई। और इसका जो मेन डोर है वो भी ऑटोमेटिक है, जब मैं आऊँगा ना तभी ये खुलेगा, बाकी कोई भी आएगा तो इसके लिए दरवाज़ा नहीं खुलेगा। चौप मेरे भाई जल्दी आ जा इधर। और देखो अपना खतरनाक लग्जरियस हाउस कितना तगड़ा बड़ा है और यार ये कितना सुंदर भी है। और ये हाँ भैया सच में ये लग्जरियस हाउस तो काफी ज़्यादा अच्छा है, मुझे तो ये हाउस बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। और यार देखो सही गाइस, इसके अंदर कितनी बड़ी एलईडी लगी हुई है और यार होम थिएटर भी लगे हुए हैं, जिससे हम इसमें आराम से पार्टी भी कर सकते हैं। और यार ऊपर से इसका व्यू कितना ज़्यादा ओपी दिख रहा है भाई, ये पानी के ऊपर बना हुआ है जिससे ये और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ये जो पूरा बंगला है ना वो हमें पूरे पचास करोड़ का मिला है। और वैसे भी यार ये पचास करोड़ का तो लग ही रहा है, क्योंकि यार ये कितना ज़्यादा ओपी है। इसके अंदर खेलने का छोटा सा मैदान भी है और ग्रास भी है और काफी अच्छी अच्छी चीजें भी है। अरे बिल्कुल फैम बिल्कुल, अपने तो मजे पड़ने वाला है। अरे बिल्कुल चौप, अपने तो काफी ज्यादा मजे पड़ने वाला है। वैसे गाइस देखते रहे आप, हमारा घर कितना ज्यादा ओपी लग रहा है भाई। इनमें से एक रूम मेरा है, एक चौप का और एक सिंचन का, हम तीनों इसमें राज करेंगे। अरे बिल्कुल फैम बिल्कुल, अब तो हमारे मजे पड़ जाएँगे। हाँ तो फाइनली गाइस अगर आपको भी ऐसा तगड़ा वाला हाउस चाहिए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.